कुट मॉनिंग एरोगन श्रीमती मोहद्देवित आपड़ी अप्डोल्स पोली जस्वूंत गट्टी शुटुप चल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे इस वीडियो में हम आप पार्ट देखेंगे सेकेंड कोशन नंबर 14 का कोशन नंबर 14 में हमने जो और इसके बश्याद जो जेड़ की वेल्यू है उसके माध्यम से जो हमें प्रॉप्रिटी का जो टाइम दिया गया है कि 90 पर जो प्रॉप्रिटी है उस पे जो एक्सपेट्रिट टाइम क्या लगेगा वो निकालना है तो सबसे पहले ये फ्ट लट निकालते हैं तो सबसे एक लिए एस टी कि आद में निकालेंगे एल एफट एस्ट को एक दवार को धर्शार के में यह को इवन यह यह इवन है कि तो कि इवन इसको कहते हैं यह वाइवगा इटू यह इब्ली यह इफॉर इफाइफ कि इसिक्स और इसेवन तो इस तरह के से यह सारी से लिख दी है इसे प्रकार से एल होता है एल एक द्वारा शो किया जाता है एल वन एल टू एल थ्री एल फॉर और एल फाइफ एल शिक्स लिख लिख लिए तो अब हम इसको करेंगे तो सबस्क्राइब ऐबन तो लिख सार्ट यह तो झाल्य कुछ नहीं है एक्टी और ऊसके बाद में ओल सबस्क्राइब जबाएं जोड़ा सब्सक्राइब हां अधेवं प्लस एक सब्सक्राइब आम अज़िआ है तो यह सी रों होता है थो उतलो ढों चो इ तो कि यह है है ओधिसरी ए वन प्लस इसके बीच का जो टाइम है एम प्लस चार यह Чपी और ऋ अपर एउफॉर कि ह्रेवन प्लस आल, एक जो टाइम ढरे उफो एलोगाय उसके बात फाइफंट फाइफ दो रास्ते आहें टुक्रब्स बीज का टाइम टेटीं प्लस इसको लेते हैं तो यह ऐगा यह जो दस होगा कि इसके पाइब बाक्त करतें और दो रास्ती आ रहें यह फाइब सिरकेंट कि दो रास्त और है किये फाइब सुपाइब टैमंत कि इफजज इवन इफ यह प्लस से ना 5 तो पयस्ड के t О 5 है है जो कि बढ़ा है वो सत्रा तो इसिक से दो कि हो देगा कि सत्रा और इसेवन कि प्लस से बीसका टाइम हो है तो यह हो गया सत्रा इसे सत्रा था सत्रा दो जाते हैं उनीस वह होता है इसको एल सेवन से स्टार्ट होता है तो यह उनीस होगा एल सिक निकालेंगे साथ में से इसका टाइम रटाएंगे एल सेवन माइनस दो एल सेवन है उनीस है उनीस में से दो जाएगा तो यह सत्रा है तो यह है सत्रा एल फाइफ है जो के सिक्स में से टाइम रटाएंगे एल सिक्स माइनस ताथ एल सिक्स है जो सत्रा है सत्रा में सा जाएगा दस यह दस आता है एल फॉर है जो एल सिक्स में से यह बीज की दूरी गटाएंगे एल सिक्स माइनस फाइफ एल सिक्स है जो के सत्रा था सत्रा में से पांस गटा देते हैं तो आएगा बारा तो एल जो में रहाा है तो यह यह पाँच में से इसके बीचक दूरी आगी में च्रह ऑप में यह 5 के बीच में जो टाइम भूरा को गटाएंगे एक दिन लगता है इसको यह पांस में दस था दस में सब्सक्राइगा नो तो आएगा नू है यहां से तीनों से गटाते हैं चोटा हो देंगे एल 2 माइनस दो एल 3 माइनस चार और एल 4 माइनस तीन तो इनमें जो सब्सक्राइगा चोटा रस्ता होगा वही होगा इसमें तो एल 2 है जो के हमारा है 9 है में से साथ एल चार में दो Kom रहं करें हमारा है बारा hole 3 देभिन नो घो चपा यह जीज कुए डी BAR नोइन टी यह जो लखते हैं ď और इन पर लस्त वालग में यह जो उसी के बराबर हों यह एवर स्टिक्निक बराबरी घेख जीरो चाट उता है लोगो तो यह इस तरी के से यह स्ट और एलफ्टी जो इनके आ गए हैं अब है यह चीज निकालने के पच्छा कि बागी की जो चीज निकालेंगे तो अब हम देख लेते हैं कि वेरियंस जो मारा पाफ था प्रिटिकल पाफ था वो देखते हैं कौन सा था यह था सबसे पर एक से तीन आप एक से तीन यह बीच्वाला रास्ता था इसको थोड़ा साम डाय कर सकते हैं ताकि यह साफ साथ पर दिख जाए और इसके बाद में हम इसको थोड़ा सा डबल लाइनिंग में कर देते हैं ताकि यह साफ साथ है जो दिख जाए है और इसके बाद में यह है और इस तरीके से यह हमारा इस पाथ है एक से तीम तीम से पांट पांट से छे से साफ दूरेशन लगा था चार प्लस छे प्लस साथ ब्राबत उन्नीस इसका जो वेडियेंस है वह हम लेते हैं तो देखते हैं कितना दाए एक से तीन के बीच में जो है एक यह वेडियेंस लिख रहा हूं है एक प्लस इसके बाद में तीन से पांच में है चार प्लस पांच से छे में है जो के है चार प्लस छे से साथ में है जो के एक बटा नवर है तो जब हम जेडिकी निकालते हैं तो फॉर्मले के अकॉर्डिंग हमें यह चीज़ पूछी है दी यह यह पूछी है यह लाव दाय ताइक पे इस पर इस प्रबबिडिटी पर यह दी की वेडिया देज निकालें में अधिक टाइम निकाल लिया है जो कि आया है उन्यस देज और यह एंडरूट के अंदर है जो यह जो एस इस पायर दिया गया यह यह वेलियंस है ठीक है यह वेलियंस की वेल्यू है जो टॉटल जोड़के आ लिखेंगे और अन्डूट निकालेंगे इसका तो हमारे सामने उसको भाद में हुस सबस्कारेंब निकालेंगे और इसको सबस्सeरप निकालेंगे इसको निकालते हैं वी कि इसलों पलस फोर प्लस एक बुट्टे नुख तो इनका क्या है निकालते हैं तो सब नीचे हैं एक एक लगा दें तो इस तरीके से इस सिंख्या के भाग लगाना है तो इस तरीके से एक का नुमें बाग लगाना है जो बाद पल आए उसको उपर वली संख्य से गुना करना है तो इस तरीके से यह सिंख्या जब मीचे एक हो तो सिधा आप गुनाय कर लिए अगरों जिसे नो है तो नो का भाग हमने नो में लगा एक आया एक को एक से गुना के एक आया तो इस तरीके से यह है तो यह 36-36 बहुतर और यह दस 82 बटे 9 हो गया है तो यह इसका बीचिवा ग पर जो डेज पुछे हैं कि ति दिरों में यह प्रोजेक्ट जो खदम हो गया तो यह निकालते हैं तो जेट की वेली ओलडी में दे रखी यह है एक वो एक कोईंट छे च्यार पांच बराबर डी हमें है जो निकालना है माइनस एक्सप्रक्ट टाइम है जो कि हमने पहले से जी निकालना वाय उन्नीस हमारा आयावा है वो लिख लिया में प्लस यह लिखे लिखे रूट में 82 बटे 9 ठीक है 22 में जो 9 का भाग रहेंगे तो आएगा 9 फिर पॉइंट लग जाएगा एक बचेगा एक और फिर एक इस तरीके से अन्रूट एक आने बाद है पर अन्रूट के अंदर लिखना है पहले तो हमें तीन पॉइंट जीरो एक आए गई है तो यह इस तरीके से जीरो एक आना है यहां तो इसका हम वर्गूल लिखा लेंगे और प्रेश्ट का में वर्गूल में 9.11 इसका बाद लिका लें तो सबसे पहले तो एक पॉइंट छैर पांस बराबर दी माइनस उन्नीस इसका लिख बगाएगा तीन पॉइंट इसका हमने वर्गूल पहले से निकाल रखा हुआ है तो मैं यह जो राची है वो देखके लिखता हूं तो इसकी जो राची है वो है तीन पॉइंट जीरो दो और आप करना हैं में क्रोस मृटिप्लाइग दी माइनस उन्नीस को एक से गुना करें हैं यह यह आजाएगा दी माइनस 19 की आएगा बराबर 1.645 को बुना करते हैं 3.02 से और यह 19 उधर देजते हैं बराबर से तो यह जाएगा D बराबर 1.645 इंटू 3.02 प्लस यह इधर हो जाएगा प्लस का हो जाएगा तो इसको आपस में गुना करने पर लगवागी यह चार पॉइंट सम्थिंग आता है 4.9 के आसपास तो मैं थोड़ा सोड में इतना है इसको चार पॉइंट नो साथ के आसपास आता है प्लस या उननीस नो उननीस और चार होते हैं तो डी बराबर तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो पर तब तक के लिए धन्यवाद अपने वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो वह भी जरूर कीजिए